बच्चों, हम प्राथमिक व्यवसाय के आ, या प्राथमिक क्रियाओं के विषय पर बात कर रहे थे और हमने देखा कि जो प्रम, आ, प्रमुख रूप से प्राथमिक क्रियाएँ की जाती हैं, जिसमें पशुचारण है, आखेट है, संग्रहण का कार्य है, और इन सभी में जैसे जैसे मनुष्य जो है वो विकास की तरफ बढ़ता गया तो इन सभी क्रियाओं के बाद कृषि करना उसने सीखा और कृषि जो है वो एक प्रमुख प्राथमिक क्रिया या व्यवसाय हम कहते हैं। जब हम कृषि के विषय विषय पर बात करते हैं तो हम देखते हैं कि कृषि के जब से कृषि की शुरुआत हुई तभी से हम कह सकते हैं कि आदि मानव या सभ्य सभ्यता के साथ जो मनुष्य आगे बढ़ता गया तो कृषि कार्य के साथ ही वह प्रारंभिक रूप में स्थायी रूप से निवास करना सीखा। इसके पहले जब वो संग्रहण का कार्य करता था या आखेट का कार्य करता था या पशुपालन, जिसमें वो घुमक्कड़ पशुपालन की हम विशेष रूप से बात करें तो हम देखते थे कि वो एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ स्थानांतरित होता रहता था या उसका जो स्थान है वो परिवर्तित होता रहता था। लेकिन जब उसने कृषि करना प्रारंभ किया तो ये शुरुआत हो गई या उसने खुद ही महसूस किया कि अब उसे एक ही स्थान पर आवास बनाकर रहना चाहिए। जब हम प्रारंभिक समय की बात करेंगे तो हम देखते हैं कि जो कृषि है उसमें निरंतर नित नए परिवर्तन होते गए समय के साथ-साथ। पहले जो है जो कृषि की जाती थी उसमें प्राचीन या हम ये कहें कि नवीन तकनीकी का तब विकास नहीं था और जैसे-जैसे समय आगे बढ़ता गया तो मनुष्य ने कृषि में नई-नई तकनीकों का विकास करना सीख गया। जैसे ट्रैक्टर है, हल की जगह ट्रैक्टर का उपयोग करना, हार्वेस्टर का उपयोग करना, ये सब नई तकनीकों का विकास होता गया। और अभी भी हम वर्तमान समय की जब बात करते हैं तो देखते हैं कि कृषि ने एक आधुनिक स्वरूप को धारण कर लिया है। यदि हम बात करें कि पूरे विश्व में जितनी भी जनसंख्या है और विशेष रूप से जब हम भारत की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि लगभग 75% जनसंख्या जो है 75% पॉपुलेशन कृषि पर ही डिपेंड है। और जब हम कृषि पर और आगे बात करें कि कृषि का कार्य कैसे किया जाता है, कौन-कौन सी पद्धतियां हैं, तो विश्व में जहाँ-जहाँ भी कृषि कार्य जो है वो प्रमुख रूप से किया जाता है वहाँ पर हम देखते हैं कि इसकी अनेक पद्धतियाँ जो है वो प्रचलित हैं।
कृषि हमारे लिए इसलिए भी और महत्वपूर्ण हो जाता है या इसका अध्ययन हमारे लिए और भी इसलिए महत्वपूर्ण हो जा रहा है क्योंकि कृषि से हमें खाद्य की आपूर्ति, खाद्य संसाधन तो मिलते ही हैं। हमारे जो जीवन की मूलभूत आवश्यकताएँ हैं, जिसमें भोजन जो प्रमुख रूप से है वो हमें कृषि से ही प्राप्त होता है। लेकिन भोजन या खाद्यान्न के साथ-साथ हम देखते हैं कि हम जब विकास की बात कर रहे हैं तो जितने भी उद्योग हैं, बहुत सारे ऐसे उद्योग हैं जो वन आधारित हैं, कृषि आधारित हैं। तो कृषि आधारित उद्योगों के लिए जैसे हम बात कर सकते हैं, शक्कर उद्योग है या अलग-अलग जो आप राइस मिल देखते हैं, पोहा उद्योग है, मतलब ऐसे ही बहुत सारे जो उद्योग हैं या जो विश्व के साथ-साथ हमारे भारत का भी एक महत्वपूर्ण उद्योग सूती वस्त्र उद्योग, इसके लिए भी कपास, ये सब जो है आ, मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि खाद्यान्न के साथ-साथ हमें उद्योगों के लिए कच्चा माल भी जो है वो कृषि के माध्यम से ही मिलता है। इसलिए कृषि का अध्ययन करना, इसके बारे में जानना हमारे लिए और ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब हम देखते हैं अभी जैसा हमने बात की कि विश्व के अलग-अलग क्षेत्र में ये जो कृषि कार्य किया जाता है, इसकी अनेक प्रकार की पद्धतियां जो है वो प्रचलित हैं। अलग-अलग प्रकार से कृषि का कार्य किया जाता है। तो जिसमें हम प्रमुख रूप से बात करें इन पद्धतियों की, तो स्थानांतरी कृषि है, स्थायी कृषि है, गहन कृषि है, व्यापारिक कृषि है, मिश्रित कृषि है, सामूहिक कृषि की हम बात करें, ऐसे ही कुल 10 प्रकार की विभिन्न प्रकार की कृषि पद्धतियाँ जो हैं वो पूरे विश्व में प्रचलित हैं। आइए हम बात करते हैं इन सभी पद्धतियों पर विस्तार से एक-एक करके सभी पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं निर्वाह कृषि, जिसको हम बोलते हैं सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर। निर्वाह कृषि पर या कृषि की सभी पद्धतियों पर चर्चा करने से पहले हम जब कृषि की बात कर रहे हैं तो हम समझ लें कि कृषि किसे कहते हैं। तो कृषि से तात्पर्य हमारा होता है खेतों को जोतना, फसल उगाना और उसके साथ ही साथ पशुओं का पालन पोषण करना। अब आप कहेंगे पशुओं का पालन पोषण करना कृषि में कैसे आ गया? तो अभी हमने जैसा बात की थी कि अलग पद्धतियों के बारे में चर्चा की और उसमें हमने देखा कि मिश्रित कृषि, तो मिश्रित कृषि में फ़सलों के उत्पादन के साथ साथ पशुपालन का भी कार्य जो है वो किया जाता है। आप अपने घर में देखते होंगे कि डेली रोज़मर्रा के जीवन में हम देखते हैं कि सुबह सुबह दूध वाला आता है, दूध देकर जाता है। आपको कुछ अच्छा कुछ डिफरेंट खाने का मन किया तो आपने पनीर से रिलेटेड चाहे सब्जी खा ली, पनीर चिली खा लिया या और अलग अलग आइटम्स की हम जो बात करते हैं। मीठा खाने का मन किया तो हम खोए से संबंधित जो या खोए से बनने वाली मिठाइयों को हम खाते हैं। तो ये सब कहाँ से आ रहा है? दूध और दूध से बने हुए प्रोडक्ट्स, ये सब हमको कृषि कार्य से ही मिलते हैं। तो सबसे पहले विभिन्न पद्धतियों पर हम निर्वाह कृषि पर बात करते हैं। कृषि की ये सबसे प्राचीन पद्धति हम कह सकते हैं निर्वाह कृषि। निर्वाह कृषि का मतलब ही है, हम कह रहे हैं ना, मतलब जीवन यापन के हिसाब से निर्वाह करने के लिए। तो निर्वाह कृषि भी दो प्रकार की होती है प्रमुख रूप से, जिसमें पहला है आपका आदिमकालीन जीवन निर्वाह कृषि और दूसरा इसमें है गहन निर्वाह कृषि। जब हम इन दोनों में भी आदिमकालीन गहन निर्वाह कृषि की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि यह कृषि की यह पद्धति जो है वो सबसे प्राचीन पद्धति है। मतलब हम शुरुआती अवस्था ही कह सकते हैं कि भाई आदिम काल में या एकदम प्राचीन समय में हम जाएँ और मनुष्य ने विकास किया, कृषि कार्य करना सीख लिया, प्रारंभ किया, तब जो कृषि कार्य किया जाता था उसे हम आ, ये निर्वाह कृषि या आदिमकालीन निर्वाह कृषि के नाम से ही जानते हैं। इस कृषि की प्रमुख विशेषताओं की यदि हम बात करें तो पहला तो हमने देखा कि ये सबसे प्राचीन कृषि पद्धति है। साथ ही साथ इस कृषि को हम स्थानांतरित कृषि के नाम से भी जानते हैं। स्थानांतरित कृषि मतलब आपने सुना ही होगा, स्थानांतरित कृषि मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान, मतलब जो किसान हैं, कृषक हैं, वो अपना स्थान परिवर्तन करते रहते हैं। जैसे कि इसके पहले भी हमने और चैप्टर्स में बात की थी जिसमें हमने देखा था कि जब जनजातियों के विषय पर हमने चर्चा की थी तो बहुत सी ऐसी जनजातियां हैं जो स्थानांतरित कृषि करती हैं। यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे इस प्रकार की जो कृषि है इसमें सबसे पहले वनों को जलाकर साफ कर दिया जाता है और वनों को जलाकर साफ करने के बाद उसके जो अवशेष बच जाते हैं, जो राख बचती है, उसको वहाँ पर फर्टिलाइज़र या उर्वरक खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है।
लगभग तीन से चार साल तक ये कृषि कार्य जो है उस स्थान पर किया जाता है। फिर जैसे ही उस स्थान की, उस भूमि की, उस ज़मीन की उपजाऊ शक्ति जो है, उपजाऊपन नष्ट हो जाता है तो वहाँ पर से लोग दूसरे स्थान की तरफ़ चले जाते हैं। और यही क्रिया जो है वो फिर से दूसरे स्थान पर दोहराते हैं। मतलब वहाँ पर वनों को फिर से जलाया जाता है, काटा जाता है, फिर जलाया जाता है, जलाकर उससे जो राख बचता है उसे वो वहाँ पर खाद के रूप में प्रयोग करते हैं। फिर वहाँ पर वो तीन से चार साल तक कृषि कार्य करते हैं। फिर वहाँ पर की भी भूमि की जब उपजाऊ शक्ति या उपजाऊपन नष्ट हो जाता है, फ़सलों का उत्पादन कम होने लगता है, तो वो फिर से किसी दूसरे स्थान की तरफ़ चले जाते हैं। तो स्थानांतरण हो रहा है, स्थान का परिवर्तन कर रहे हैं, इसलिए हम इस कृषि को स्थानांतरी कृषि भी कहते हैं। साथ ही साथ इसमें दो टर्म्स यूज़ किए जाते हैं, कर्तन व दहन। इस कृषि को हम कर्तन व दहन कृषि के भी नाम से जानते हैं, और वो इसलिए कि अभी हमने देखा कि जो लोग हैं या हम कहें किसान जो स्थानांतरी कृषि करते हैं, वो किसी एक स्थान पर गए, वनों को काटा, काट कर उसे जला दिया, जलाकर वनों को साफ करते हैं। तो काटा और जलाया, इस कारण इस कृषि को कर्तन व दहन कृषि के नाम से भी जाना जाता है। ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में ये आपके बोर्ड परीक्षा के हिसाब से भी इम्पॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि कर्तन और दहन कृषि कृषि की किस पद्धति को कहते हैं, तो आपका आंसर होगा स्थानांतरी कृषि या आदिमकालीन निर्वाह कृषि। ये दोनों एक ही कृषि पद्धतियां हैं। जब हम इन दोनों में भी आदिमकालीन गहन निर्वाह कृषि की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि यह कृषि की यह पद्धति जो है वो सबसे प्राचीन पद्धति है। मतलब हम शुरुआती अवस्था ही कह सकते हैं कि भाई आदिम काल में या एकदम प्राचीन समय में हम जाएं और मनुष्य ने विकास किया, कृषि कार्य करना सीख लिया, प्रारंभ किया, तब जो कृषि कार्य किया जाता था उसे हम ये निर्वाह कृषि या आदिमकालीन निर्वाह कृषि के नाम से ही जानते हैं। इस कृषि की प्रमुख विशेषताओं की यदि हम बात करें तो पहला तो हमने देखा कि ये सबसे प्राचीन कृषि पद्धति है। साथ ही साथ इस कृषि को हम स्थानांतरी कृषि के नाम से भी जानते हैं। स्थानांतरी कृषि मतलब आपने सुना ही होगा, स्थानांतरी कृषि मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान, मतलब जो किसान हैं, कृषक हैं, वो अपना स्थान परिवर्तन करते रहते हैं। जैसे कि इसके पहले भी हमने और चैप्टर्स में बात की थी जिसमें हमने देखा था कि जब जनजातियों के विषय पर हमने चर्चा की थी तो बहुत सी ऐसी जनजातियां हैं जो स्थानांतरी कृषि करती हैं। यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे, इस प्रकार की जो कृषि है इसमें सबसे पहले वनों को जलाकर साफ कर दिया जाता है और वनों को जलाकर साफ करने के बाद उसके जो अवशेष बच जाते हैं, जो राख बचती है, उसको वहाँ पर फर्टिलाइज़र या उर्वरक खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है। लगभग तीन से चार साल तक ये कृषि कार्य जो है उस स्थान पर किया जाता है। फिर जैसे ही उस स्थान की, उस भूमि की, उस ज़मीन की उपजाऊ शक्ति जो है, उपजाऊपन नष्ट हो जाता है, तो वहाँ पर से लोग दूसरे स्थान की तरफ चले जाते हैं और यही क्रिया जो है वो फिर से दूसरे स्थान पर दोहराते हैं। मतलब वहाँ पर वनों को फिर से जलाया जाता है, काटा जाता है, फिर जलाया जाता है, जलाकर उससे जो राख बचता है उसे वो वहाँ पर खाद के रूप में प्रयोग करते हैं। फिर वहाँ पर वो तीन से चार साल तक कृषि कार्य करते हैं। फिर वहाँ पर की भी भूमि की जब उपजाऊ शक्ति या उपजाऊपन नष्ट हो जाता है, फसलों का उत्पादन कम होने लगता है, तो वो फिर से किसी दूसरे स्थान की तरफ चले जाते हैं। तो स्थानांतरण हो रहा है, स्थान का परिवर्तन कर रहे हैं, इसलिए हम इस कृषि को स्थानांतरी कृषि भी कहते हैं। साथ ही साथ इसमें दो टर्म्स यूज़ किए जाते हैं, कर्तन व दहन। इस कृषि को हम कर्तन व दहन कृषि के भी नाम से जानते हैं और वो इसलिए कि अभी हमने देखा कि जो लोग हैं या हम कहें किसान जो स्थानांतरी कृषि करते हैं, वो किसी एक स्थान पर गए, वनों को काटा, काट कर उसे जला दिया, जलाकर वनों को साफ करते हैं। तो काटा और जलाया, इस कारण इस कृषि को कर्तन व दहन कृषि के नाम से भी जाना जाता है। ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में ये आपके बोर्ड परीक्षा के हिसाब से भी इम्पॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि कर्तन और दहन कृषि कृषि की किस पद्धति को कहते हैं, तो आपका आंसर होगा स्थानांतरी कृषि या आदिमकालीन निर्वाह कृषि। ये दोनों एक ही कृषि पद्धतियां हैं। अब इसकी अगली विशेषता हम देखें कि इस कृषि पद्धति में खेत का आकार भी बहुत बड़ा नहीं होता, छोटा होता है और साथ ही साथ जो है हम कह रहे हैं कि भाई जीवन निर्वाह के हिसाब से की जाती है कृषि, तो इसमें बहुत ही पुराने औजारों का जो है वो प्रयोग किया जाता है, जैसे कि लकड़ी हो गई, कुदाली हो गई, फावड़े हो गए, इस प्रकार के कृषि औजार जो हैं वो प्रयोग किए जाते हैं।
अब बात करते हैं हम कि ये कृषि पद्धति पूरे विश्व में किन-किन स्थानों पर की जाती है। तो ये कृषि पद्धति जो है वो विश्व के जितने भी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र मतलब हम भूमध्य रेखा से कर्क और मकर रेखा के मध्य चले जाएं तो ये ट्रॉपिकल जोन या उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो इस क्षेत्र में ही ये कृषि पद्धति जो है वो प्रचलित है। अब हम ये क्या देखते हैं कि झूम चक्र हमने देखा कि स्थानांतरित कृषि की अभी हमने बात की थी कि भाई आ, एक स्थान पर वनों को जलाकर, काटकर, जलाकर साफ करना, फिर लगभग ये क्रिया तीन से चार साल तक, फिर दूसरे स्थान पर परिवर्तन, फिर ऐसे करके लगभग नौ से दस वर्ष के अंतराल में ये किसान जो है वो वापस से जिस स्थान से उन्होंने कृषि कार्य प्रारंभ किया था वहीं पर ये पुनः अपने स्थान पर लौट आते हैं और यही क्रिया फिर से दोहराई जाती है। तो आ, इस क्षेत्र में झूम चक्र के द्वारा जो है वो कृषि की जाती है, आग लगाकर खेतों को तैयार किया जाता है। अब इस उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में भी हम देखते हैं कि किन-किन क्षेत्रों में ये कृषि पद्धति प्रचलित है। तो प्रमुख रूप से दक्षिण और मध्य अमेरिका के क्षेत्र, साथ ही अफ्रीका में और आपका जो दक्षिण पूर्वी एशिया है, दक्षिण पूर्वी एशिया है, इन पूरे क्षेत्रों में ये कृषि पद्धति जो है वो प्रचलित है। अब इस कृषि पद्धति को जो है वो अलग-अलग नामों से भी पुकारा जाता है। तो इसमें हम देख लेते हैं हिंदेशिया और मलेशिया, इन देश में इसे लदान कहकर पुकारा जाता है, या मैं ये कहूँ कि झूम कृषि या स्थानांतरित कृषि जो है इसके अलग-अलग नाम है विश्व के अलग-अलग क्षेत्रों में। तो हिंदेशिया और मलेशिया में लदान, उत्तर पूर्वी भारत में इसे झूमिंग कृषि के नाम से जाना जाता है, फिलीपाइंस में इसे चेनगिन कहा जाता है, मध्य अमेरिका और मैक्सिको में मिल्पा के नाम से ये प्रचलित है, वियतनाम में इसे रे कहा जाता है, वेनेजुएला में कोनुको के नाम से ये प्रचलित है, ब्राजील में रोका कहा जाता है और मध्य अफ्रीका में इसे मसुएलो के नाम से पुकारा जाता है। तो आपके बोर्ड परीक्षा के हिसाब से भी ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि छोटे प्रश्नों में या ऑब्जेक्टिव टाइप के जो प्रश्न आते हैं उसमें ये आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि स्थानांतरित कृषि के, जैसे पूछ लिया कि रे कृषि जो है, रे कृषि पद्धति या स्थानांतरित कृषि को रे किस देश में या किस क्षेत्र में कहा जाता है, या रोका नाम से ये किस देश में प्रचलित है, झूमिंग कृषि कहाँ कहा जाता है, या ऐसा भी पूछा जा सकता है कि भाई मध्य अफ्रीका में स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है, या उत्तर पूर्वी भारत में इसे किस नाम से जाना जाता है। तो इस हिसाब से भी आपको इन प्रश्नों को तैयार करना है। अब हमने ये जो देखा आदिमकालीन निर्वाह कृषि, इसकी कुछ समस्या भी है कि जहाँ पर भी ये निर्वाह कृषि की जाती है तो लोग चूँकि स्थानांतरित होकर हमने देखा कि वनों को काटते हैं और फिर जलाकर साफ कर देते हैं, तो इससे पर्यावरण को बहुत अधिक नुकसान पहुँचता है। और दूसरी इसकी समस्या ये है कि लगभग तीन से पाँच वर्षों तक जब ये कृषि कार्य करते हैं, उसके बाद यहाँ पर भूमि का उपजाऊपन भी नष्ट होने लगता है। अब जो निर्वाह कृषि है, इसके अंतर्गत हम इसका दूसरा प्रकार देखते हैं, गहन निर्वाह कृषि। अभी हमने बात की थी आदिमकालीन निर्वाह कृषि और दूसरा है गहन निर्वाह कृषि। तो गहन निर्वाह कृषि जो है, इसमें हम देखते हैं ये सबसे, या हम कहें ज़्यादा से ज़्यादा, अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त करने के उद्देश्य से ये कृषि कार्य जो है वो किया जाता है। और चूँकि इस कृषि का उद्देश्य ही होता है मैक्सिमम प्रोडक्शन लेना या अधिकतम उत्पादन प्राप्त करना, तो इसलिए यहाँ पर जो पूंजी और श्रम है इनका बहुत बड़ी मात्रा में प्रयोग किया जाता है ताकि प्रति इकाई क्षेत्र से अधिक उत्पादन जो है वो प्राप्त किया जा सके। साथ ही हम देखें कि ये कृषि का एक स्थायी रूप है। इसके पहले हमने बात की थी आदिमकालीन निर्वाह कृषि के विषय में कि ये स्थानांतरित कृषि है। यहाँ पर स्थान परिवर्तन करके कृषक जो है या किसान कृषि कार्य करते हैं। लेकिन गहन निर्वाह कृषि जो है ये कृषि का स्थायी रूप है। एक ही स्थान पर रहकर किसान जो है वो कृषि कार्य करते हैं। यहाँ पर इस कृषि पद्धति के अंतर्गत एक वर्ष में दो से तीन फसलें तक ली जाती हैं। कारण ये है कि अभी हमने बात की थी इस कृषि पद्धति का उद्देश्य ही है अधिकतम उत्पादन प्राप्त करना। तो जब हम वर्ष में एक ही फसल लेंगे तो उससे हमें कम उत्पादन प्राप्त होगा, और जब हम उतने ही क्षेत्रफल में एक वर्ष में खरीफ में एक बार पहली फसल ले ली धान या मक्का ज्वार की, फिर जब रबी का मौसम आया तो हम गेहूँ ले लिए, चना ले लिए। जायद फसल के दौरान हम कोई सब्जियाँ या फल उगा लिए। तो हम क्या देखते हैं कि जब हम उतने ही क्षेत्रफल में दो से एक कृषि वर्ष में दो से तीन फसलें उत्पादित कर रहे हैं तो नेचुरली है कि हमें उत्पादन जो है वो अधिक प्राप्त होगा।
इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर जो अधिकतम है या प्रायोरिटी, प्राथमिकता जो है वो खाद्यान्न फसलों के उत्पादन को ही दी जाती है। और इसीलिए देखा जाता है कि इसमें दो से तीन फसल भी ली जाएगी तो हर मौसम में ये कोशिश करते हैं कि खाद्यान्न फसलें ही लें, जैसे धान है, गेहूँ है, इनकी ही प्राथ-, इनको ही जो है वो प्राथमिकता दी जाती है। अब जितने भी मानसून एशिया के सर्वाधिक घने बसे क्षेत्र हैं, जहाँ पर जनसंख्या का घनत्व हमें अधिक देखने को मिलता है, वहीं पर आ, ये कृषि कार्य जो है वो सर्वाधिक प्रचलित है। अब गहन निर्वाह कृषि की ये विशेषताएं देख लिए, लेकिन इसके भी दो प्रकार हैं। पहला चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि और दूसरा है चावल विहीन या चावल रहित गहन निर्वाह कृषि। इसमें हम देखते हैं कि जैसा नाम से ही स्पष्ट हो रहा है चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि, तो जिस कृषि पद्धति में या जिन क्षेत्रों में चावल के उत्पादन को प्राथमिकता दी जाती है या चावल जो है वो प्रमुख रूप से उत्पादित की जाती है, उसे हम चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि कहते हैं। और इसकी विशेषताओं के विषय में बात करें तो पहला तो हमने देख लिया चावल यहाँ की आ, या धान जो है वो प्रमुख फसल होती है। दूसरा, चूंकि चावल उत्पादन किया जा रहा है तो हमें पता है कि धान के उत्पादन के लिए लगभग मिनिमम 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा की आवश्यकता होती है। मतलब हम औसत की बात करें तो 100 से 150 सेंटीमीटर वर्षा जो है वो चावल के उत्पादन के लिए, धान के उत्पादन के लिए अनिवार्य होती है। तो ये उन क्षेत्रों में की जाती है जहाँ पर वर्षा का औसत जो है वो लगभग 100 से 150 सेंटीमीटर के आसपास मिलता है। फिर हम देखेंगे कि इन कृषि पद्धतियों वाले क्षेत्र में खेत का आकार जो है वो छोटा होता है और साथ ही साथ परिवार के जितने भी सदस्य होते हैं पूरा परिवार इसी कार्य में लगा हुआ होता है। चूँकि चावल की जो कृषि की जाती है उसमें श्रम की भी आवश्यकता होती है, तो मशीनों का इसमें गहन निर्वाह कृषि है, ये जीवन निर्वाह के लिए की जाती है, इसलिए यहाँ पर जो मानव श्रम है उसका अधिक प्रयोग किया जाता है और मशीनों का प्रयोग इसमें कम होता है। फिर हम देखें खाद भी या उर्वरक जो है जो यहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं उसमें प्रमुख रूप से गोबर खाद या हरी खाद का ही प्रयोग किया जाता है इस कृषि पद्धति में।
इसमें एक और हम ये देखें कि विशेषता क्या है, तो इस कृषि पद्धति वाले क्षेत्र में प्रति इकाई उत्पादन तो अधिक होता है, मतलब एक हेक्टेयर क्षेत्र में चूँकि हम बहुत अधिक श्रम लगा रहे हैं, फर्टिलाइज़र का उपयोग कर रहे हैं, पूंजी और पूंजी को भी अधिक लगा रहे हैं, तो प्रति इकाई उत्पादन तो हमें अधिक प्राप्त होता है, लेकिन प्रति व्यक्ति उत्पादन जो है वो इस कृषि पद्धति में कम देखने को मिलता है। अब इसका दूसरा प्रकार चावल विहीन या चावल रहित गहन कृषि की हम बात करते हैं। इस कृषि पद्धति में हम देखेंगे कि यहाँ पर चावल को आ, चावल की प्राथमिकता नहीं होती, उसकी प्रधानता नहीं होती। इसमें चावल के स्थान पर चाहे गेहूं का उत्पादन किया जाए, फिर सोयाबीन हो गया, जौ, ज्वार, बाजरा या कोई भी दलहन और तिलहन फसलों की प्रधानता होती है या उसको प्रमुख रूप से बोया जाता है। अब चूंकि हमने देखा कि जहाँ पर चावल या धान का उत्पादन होगा तो वर्षा का औसत हमें अधिक चाहिए, क्योंकि धान की जो खेती है उसमें अधिक जल की आवश्यकता होती है। लेकिन हमें पता है इसकी जगह यदि हम गेहूं, सोयाबीन, जौ, बाजरा या कोई भी दलहन फसल लेते हैं या तिलहन फसल, तो उसकी अपेक्षा उसमें जल की आवश्यकता कम होती है। तो ये ऐसे जिन क्षेत्रों में ये कृषि की जाती है वहाँ 100 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा वाला क्षेत्र होता है, या मैं ये कहूँ कि जिन क्षेत्रों में 100 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा होती है उन्हीं क्षेत्रों में ये कृषि जो है वो की जाती है। तो आ, हमने देखा कि चूंकि वर्षा का औसत इसमें कम चाहिए या कम आर्द्रता, कम जल की आवश्यकता होती है, तो ये मैक्सिमम जो है वो रबी फसल के समय पे ही बोए जाते हैं, या जिन क्षेत्रों में वर्षा का औसत कम होता है, कम बारिश मिलती है जिन क्षेत्रों को, उन क्षेत्रों में ये जो फसलें हैं वो बोई जाती हैं। क्योंकि खरीफ मसल खरीफ फसल के दौरान यदि बोएंगे या हम ये कहें कि जिन क्षेत्रों में बारिश अधिक मिल रही है तो इनका उत्पादन अच्छा नहीं होगा। इसलिए ये कम वर्षा वाले क्षेत्रों में या फिर रबी फसल के दौरान जब कम वर्षा प्राप्त होती है उसी समय पर इन फसलों को बोया जाता है। फिर हम देखते हैं कि जहाँ पर 100 सेंटीमीटर से कम वर्षा का औसत होगा तो वहाँ पर सिंचाई के माध्यम से भी ये फसलें, जिन क्षेत्रों में सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है तो सिंचाई के द्वारा भी इन फसलों का उत्पादन जो है वो अच्छी अच्छा उत्पादन जो है वो प्राप्त कर लिया जाता है। अब हम देखते हैं कि विश्व में किन किन क्षेत्रों में कृषि पद्धति जो है वो प्रचलित है। तो उत्तरी चीन, मंचूरिया, उत्तरी कोरिया और इसके साथ ही उत्तरी जापान, इन क्षेत्रों में या इन देशों के इन भागों में ये कृषि पद्धति प्रमुख रूप से की जाती है। और जब हम भारत की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि भारत में सिंधु गंगा का सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो मैदान है, उसके पश्चिमी भाग में गेहूँ की खेती की जाती है और जो दक्षिण पूर्वी क्षेत्र हैं, शुष्क क्षेत्र हम कह सकते हैं, जहाँ पर बारिश का या वर्षा का औसत कम मिलता है, वहाँ पर प्रमुख रूप से ज्वार और बाजरा बाजरे की कृषि जो है वो की जाती है।